टाइप सिक्स है सर। तो मेरे पास एक कॉन्सेप्ट यूज होता है sir, sine square theta plus cos square theta equal to कितना होता है वैल्यू सर, वन होता है। इस कॉन्सेप्ट का यूज हम लोग करने वाले हैं, ठीक। चलिए यूज करते हैं इसका। देखिए सर, सबसे पहले यहाँ पे देखिए, और साथ ही साथ आपका ये वाला भी यूज होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, मतलब ए प्लस बी का whole square and as well as A minus B का भी होल स्क्वायर वाले यूज होने वाले हैं, ठीक सर। तो चलिए क्वेश्चन लेते हैं। सबसे पहले मेरे पास सेम पॉइंट पी है एंड हमके पास, हमारे पास क्या है, sine theta comma A cos theta, ये आपके पी पॉइंट है और क्यू पॉइंट हम लोगों को दे रखा है कि A cos theta comma minus A sine theta, ठीक सर। ये हमारा क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में हमने क्या निकालना है सर, कि हमको दूरी ज्ञात करना है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को क्या करनी है sir, draw the line and put the point. तो यहाँ पे क्या पुट करेंगे, A sine theta comma A cos theta, यहाँ पर भी A cos theta comma minus A sine theta. ये आपका पी पॉइंट, ये आपका क्यू पॉइंट, हम लोगों को इसके बीच का डिस्टेंस चाहिए, ठीक सर। तो चलिए सेम वही फॉर्मूला पुट करेंगे बार बार, पी क्यू के बीच का दूरी बराबर फॉर्मूला क्या होगा sir, under root X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ठीक सर। अब देखिए मेरे पास एक्स टू जो है वो आपका क्या यूज होने वाला है सर, एक्स टू। यहाँ पे एक्स टू आप देखिए, यहाँ पे क्या ए कोस थीटा, मतलब यहाँ पे आपको क्या करना है, ए कोस थीटा। फिर फॉर्मूला में क्या है, माइनस तो माइनस, एक्स वन का वैल्यू क्या है सर, ए साइन थीटा, ये पुट कर दिए whole square plus Y two का वैल्यू आप देखिए यहाँ पे क्या माइनस ए साइन थीटा, तो माइनस ए साइन थीटा। फिर फॉर्मूला में क्या होता है, माइनस वाई वन का वैल्यू ए कोस थीटा, तो ए कोस थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है। अब चले, अब देखिए यहाँ पे A cos theta A minus theta, अब देख रहे हैं कि यहाँ पे एक अलग नंबर है, ये अलग नंबर है, तो यहाँ पे हम लोग क्या लगने वाला है सर, जब कोई भी नंबर आपके दो नंबर हो ब्रैकेट के टर्म में हो और होल स्क्वायर है, it means A minus B का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर मतलब अब देखिए यहाँ पे जैसे कि ए बी और होल स्क्वायर है, तो आपको क्या करना है, ये स्क्वायर दोनों के लिए आता है, ए का भी स्क्वायर और बी का भी स्क्वायर। उसी प्रकार यहाँ पे देखें ए का स्क्वायर पुट करेंगे तो ए का square as well as cos square theta हो, ठीक सर। फिर उसी प्रकार प्लस बी स्क्वायर होता है तो ए स्क्वायर और ये sine square theta, ठीक है, प्लस उसके बाद फॉर्मूला क्या, सॉरी माइनस होता है टू ए बी, तो टू ए कोस थीटा, अच्छा हम लोगों को थोड़ा सा ऊपर बनानी पड़ेगी क्योंकि यहाँ स्पेस की कमी है, ठीक है सर। तो चलिए हम लोग ऊपर थोड़ा बनाने की कोशिश करते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि क्वेश्चन किस प्रकार का बनाना, कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं है, ठीक है सर। तो चले इसको मिटा के बनाने की कोशिश करते हैं ताकि जगह स्पेस मेरे पास कवर हो जाए, ठीक है। यहाँ से शुरुआत करते हैं। देखिए यहाँ पे A cos theta minus A sine theta, मतलब A square plus B square minus two A B का फॉर्मूला पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा sir, A square cos square theta plus A square sine square theta minus two A B, ठीक सर। फिर देखें प्लस यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे आपको पुट करना, ये जो टर्म आपके दिया इसको समझ ले, यहाँ पे माइनस है तो मतलब इसको समझ ले एक और वही ए माइनस बी का फॉर्मूला ही यूज करें, मतलब क्या होगा माइनस ए का square sine square theta plus A square cos square theta minus minus two A के जगह में कितना है minus A sine theta into cos A cos theta, क्या sir A cos theta, A cos theta, ये अंडर रूट। देखिए मेरा बोर्ड में थोड़ा स्पेस नहीं, उस वजह से मैं नीचे करके बना रहा हूँ, तो आप लोगों को क्या करना है कि मतलब पूरा कॉपी में कवर करके बनाना है, ठीक है सर। अब देखिए ध्यान से यहाँ देखिए, यहाँ पे A square cos square theta, A square minus sine square theta, means यहाँ पे ए स्क्वायर कॉमन निकाल दे तो आपके पास ऐसा कुछ नजर आने वाला है, A sine square theta plus cos square theta, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए आपके पास minus two A cos theta sine theta, फिर आपको यहाँ पास क्या हो जाएगा सर, ए स्क्वायर यहाँ पे भी कॉमन और इससे भी क्या होगा sine square theta plus cos square theta, नीचे आपके पास क्या हो गया माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा तो two A square sine theta into cos theta. अब देखिए ये वाले टर्म आपके कटने वाले, ये और ये कट गया। फिर देखिए यहाँ से ये साइन स्क्वायर थीटा अब प्लस कोस स्क्वायर थीटा, मैंने स्टार्ट करने से पहले कॉन्सेप्ट बताया कि sine square theta is equal to plus cos square theta, ये दोनों मिलके क्या हो जाएँगे सर आपके पास वन दे देंगे। तो मेरे पास अंडर रूट ए स्क्वायर इसका वैल्यू कितना आ गया सर वन, और यहाँ से भी कितना इसका वैल्यू कितना देगा वन, तो कितना हो जाएगा sir A square into one, और फाइनली क्या हो जाएगा sir A square plus A square, अब मिलके क्या हो जाएगा सर टू ए स्क्वायर हो जाएगा। It means देखिए यहाँ पे आप लिख सकते हैं under root two A into A लिख सकते हैं, जहाँ पे हमें ए का पेयर बन रहा है इसलिए ए बाहर आ जाएगा और अंदर रूट टू बन जाएगा। तो इस तरह के ये क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हैं।